Hello student, welcome to L1coaching online teaching program. Myself SK Nirala, your mathematics teacher. Today will be a start a important lecture for you and, uh, all students of guys. Uh, topic will be a start a real number lecture 4. Okay, तो जैसा बच्चों मैंने प्रीवियस क्लास में आप लोगों को पढ़ाया था new topic Euclid division lemma, आज हम लोग उसके क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छे जवाब दिए थे, बहुत अच्छे किए हैं, ठीक है बच्चों। तो good evening all of student. तो स्टार्ट करेंगे बच्चों, क्वेश्चन से प्रैक्टिस करेंगे कि कैसे हम लोगों को इसमें सीखना है, ठीक है। तो सबसे पहले कल के हम Euclid division lemma के बारे में सबसे पूछना चाहेंगे कि सबसे पहले Euclid division lemma जो होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है। तो जल्दी जल्दी से आप लोग बच्चों रिप्लाई में करिए, लिखिए सभी लोग जल्दी से भेजिए, कमेंट आ रहे हैं सबके, वेरी गुड। सभी बच्चों ने धीरे धीरे जवाब देना शुरू कर दिया है, तो जल्दी करिए। आप लोग बताइए क्या होता है फॉर्मूला और किस पे डिपेंड करता है, तो उसी पे सारे क्वेश्चन करेंगे। और आज सीखेंगे बोर्ड का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो 4 मार्क्स का आता था, लेकिन अब 4 मार्क्स का हट गया है, आप लोगों का चेंजिंग हो गया है पेपर, तो 5 मार्क्स में ये क्वेश्चन आएगा या तो 3 मार्क्स में, एक क्वेश्चन इससे रहेगा ही। ओके, तो स्वास्तिक ने सबसे पहले जवाब दिया और राइट आंसर दिया है A equal to B Q plus R, और आर किस पे डिपेंड करता है उस वैल्यू को भी लिखना है कि आर की वैल्यू और इससे कैसे। हाँ, तो बहुत सारे ने, हर्षित कुमार ने अच्छा लिखा है, लेकिन इक्वल टू भी लिखना है कि कैसे करेंगे। तो फिर से बच्चों यहाँ पे आपको ना याद दिला दे कि कैसे हम लोगों को करना है और उसको लिखना है। तो सबसे पहले मैंने बताया था कि every Euclid division lemma equal to formula जो बना था वो dividend equal to divisor into quotient plus remainder से बना था, उसको ले लिया गया था two positive integer A and B, B Q plus R, और आर को बताया गया था कि कोई भी डिवीजन हो उसमें आर की वैल्यू 0 से हमेशा बड़ा या इक्वल होता है, ग्रेटर देन ना, r equal to greater than and equal to 0 but less than b। समझ में आ गया बच्चों? तो इस दोनों का यूजिंग करके हम लोग क्वेश्चन को सॉल्यूशन करते हैं। ओके, इसी पे डिपेंड होता है। ओके, तो इस पे ध्यान देना है। तो सबसे पहले ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए इसको। सबसे पहले सभी लोग नोट करेंगे और करेंगे, क्योंकि ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एनसीईआरटी के फर्स्ट एक्सरसाइज में है। ओके, और ये 5 मार्क्स में क्वेश्चन आता है। तो अगर ये लेमा का क्वेश्चन डिलेटेड पोर्शन में इस ईयर नहीं होगा तो फिर ये आएगा, नहीं तो अगर डिलेटेड पोर्शन में ये चला जाएगा तो नहीं आएगा लेमा अगर डिलेटेड में होगा तो फिर हम लोग अनदर पे पढ़ेंगे कि बताते रहेंगे, आपको अपडेट देते रहेंगे कि क्या है अपडेट, लेकिन पढ़ना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो जैसे मैंने बताया था बच्चों कि हम लोगों को कैसे स्टार्ट करना है, ये सब क्वेश्चन को पहले पढ़ लेना है। क्या लिखा हुआ है, यूज Euclid division lemma, ठीक है, यूज Euclid division lemma, ठीक है, यानी आपको इस लेमा का यूज करना है, यानी lemma is a proven statement और उसी प्रूवन स्टेटमेंट को हम लोग ये सब क्वेश्चन एप्लीकेशन करने में यूज करते हैं, जैसे मैंने बताया था आपको। तो बिल्कुल घबराना नहीं है, केवल इसमें मैंने ट्रिक्स का नाम दिया था प्लेइंग गेम, यानी नौटंकी करना है और कुछ करना नहीं है। तो कितने लोग बहुत अब हार्ड लगता है इनको कि आ, बहुत डर लग रहा है, अब क्या करें, ऐसा कुछ नहीं, गेम खेलना है ना, अकॉर्डिंग टू किसके द्वारा, तो Euclid division lemma, बस उनका प्रोसेस लेना है कि उन्होंने यही प्रोसेस कहा था तो सो हम भी प्रोसेस, नहीं तो हम तो लेने वाले नहीं हैं, हम लोग इजी ट्रिक्स कर सकते हैं। क्योंकि आ, कितने लोग किताबी जो फॉलोअर होते हैं वो क्या करते हैं, उन्हीं के ये किताब में ऐसे लिखा है, जरूरी नहीं है कि हम वो ऐसे ही करेंगे। बच्चों मैथ्स में मैथ्स इज अ लॉजिक, आप किसी भी वर्जन से कर सकते हैं। बस क्या होता है, वो आपके स्कूलिंग टीचर या पेरेंट्स या आपको बहुत लोग ऐसे करने के लिए कहते हैं क्योंकि उन्होंने उसी तरीके से गेम खेला है, नया कुछ किया नहीं, तो इसीलिए नया वर्जन बताएंगे नहीं। तो आपको पैनिक नहीं होना है, मेरे साथ नए नए ट्रिक्स, नए नए लॉजिक सीखना है, क्योंकि मैं बार बार आपको कहता हूं कि सिस्टमैटिक ढंग से अच्छे से पढ़ना है और करना क्या है, सुनना सबका है, देखना सबका है, सारे चीजों करना है, लेकिन लास्ट में करना खुद का है, अपना है। तो प्रैक्टिस करिए और अच्छे से सीखिए। ओके, ठीक है, तो कैसे करेंगे बच्चों, तो सबसे पहले यहां पे दिखा है, कह रहा है कि so that the cube of any positive integer is the either form of nine m, nine m plus one, nine m plus eight. यहां 9 है तो क्यूबिंग है, कल मैंने स्क्वायर का आपको बताया था। तो अब सबसे छोटा फॉर्म किससे होता है, अब तुम सीखो थ्री का स्क्वायर कितना होता है? नाइन। थ्री का क्यूबिक में भी क्या होता है? नाइन। तो सबसे स्मॉलेस्ट फॉर्म थ्री है। यहाँ कितने लोग नाइन से ही कर दिए होंगे ना कि नाइन, ये बी की वैल्यू नाइन आ जाएगा, ऐसे। यही गेम चेंजर है। एक क्या होता है, पहले जीरो लेवल के क्वेश्चन होते हैं, फिर डिफिकल्ट धीरे धीरे ऐसे होता है। तो बच्चों क्वेश्चन की प्रैक्टिस कैसे करना है? जीरो लेवल से, जैसे मैंने कल बताया था। यानी थ्री का जो फैक्टर है, थ्री का स्क्वायर है वो भी नाइन होता है, थ्री का क्यूबिक क्या होता है ट्वेंटी सेवन, उसमें भी नाइन कॉमन है। तो यहां हम लोग पहले छोटा फॉर्मेशन बनाएंगे, यानी हम लोग पहले सबसे पहले एक पॉजिटिव इंटीजर मान लेते हैं। तो जैसे मैंने बताया ए का फॉर्मूला है तो ए ही को मान लेते हैं, क्योंकि A and B are positive integer. तो क्या मानेंगे, let A be any positive integer. इसको आप नोट कर लिए होंगे बच्चों, वेरी गुड, पॉजिटिव इंटीजर। अब ए को पॉजिटिव इंटीजर मान लिए, अब मानेंगे क्या कि it is in the form of smallest form. अब एम के फॉर्म में है तो एम जो क्वेश्चन दिया है उसी के फॉर्मेशन में नहीं मानेंगे, क्योंकि डायरेक्ट हो गया ना वो। मैथ्स में क्या कहता है, माना कि the cost of mango x, बस उल्लू बनाएंगे, दूसरे रूप में मानेंगे, उसका नहीं लेंगे। एम है तो एम नहीं, ठीक है। ये नहीं, नहीं जैसे कैसे कितने लोगों को समझ भी नहीं है, जैसे prove that root three is irrational, हम तो डायरेक्टली वी नो दैट जानत है कि रूट थ्री इरेशनल नंबर है, हेंस प्रूफ। लेकिन नहीं, उल्टा करना है, रेशनल मानना है। तो वैसे ही मैथ्स में हमेशा लेट सिस्टम चलता है, यानी माना का हम लोग डायरेक्ट आंसर नहीं मान सकते, तो यहां भी डायरेक्ट आंसर नहीं मानना है, नौटंकी करना है दूसरे रूप में। तो इसीलिए पहला चैप्टर बहुत लोगों को कम समझ में आता है, क्योंकि स्पीच वाले क्वेश्चन ज्यादा हैं, लिखने वाले, इंग्लिश लिखने वाले, तो डर लगता है अब क्या होगा, मैं इंग्लिश कैसे लिखूं। अरे भाई मैथ पढ़ रहे हो, इंग्लिश नहीं कि डर रहे हो। तो यहां डरना नहीं है, गेम खेलना है, छोटी छोटी चीजों को लिखना है। ओके, तो कैसे करना है देखो, let a be any positive integer, it is in the form of क्या, three q, three q plus one, या कोई भी फॉर्मेशन में आप डाल सकते हो। फॉर क्या, सम इंटीजर क्यू। ये कहां पे यूज होने वाला है, बोर्ड में। कितने मार्क्स का, फाइव मार्क्स का।
तो अगर आप अच्छे से वहाँ इंग्लिश और सारे चीजें नहीं रिप्रेजेंट किए आपके मार्क्स कट जाएँगे, क्योंकि ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ओलंपियाड नहीं है, ऑब्जेक्टिव नहीं है। अभी मैं कराऊँगा इसी पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो वर्जन को समझना बहुत जरूरी है, केवल आगे बढ़ना ही नहीं, अच्छे से सीखना, सिस्टमैटिक ढंग से सीखना बहुत जरूरी है। कोरम पूरा नहीं करना है, क्लास खत्म नहीं करना है, ठीक है, अच्छे से सीखना है तब मजा आएगा। कैसे करना है, ओके, तो कैसे करेंगे? बहुत सारे बच्चों ने अच्छा जवाब दिया है, Raj, Sushil, Kshitij, Shashank, Vineet, very good, all of guys are keep going, very good. तो कैसे करना है, अब आगे का जो थ्योरी है कि कैसे करेंगे, तो अब यहाँ पे ढूंढना है बी, तो कंपेयरिंग कराएँगे। जैसे क्या जानते हैं, A equal to B Q plus R, और यहाँ थ्री क्यू है तो क्यू से क्यू कैंसल, सो यहाँ पे लिखेंगे here B equal to three, B equal to three, और अब relation between B and R, तो मैंने क्या बताया था, R less than B and zero के ग्रेटर एंड इक्वल। तो आर की वैल्यू कैसे लिख सकते हैं, सो आर की वैल्यू पहले जीरो के इक्वल है तो जीरो तो होना ही है, हमेशा जीरो के इक्वल है तो जीरो होना है, बट क्या है आर लेस देन बी यानी आर लेस देन थ्री, तो यहाँ जो है लेस देन थ्री, कौन कौन नंबर होंगे, जीरो से स्टार्ट करेंगे तो जीरो वन टू, तो सो आर की वैल्यू जीरो वन टू, इतना करना है। सबसे पहले स्टार्टिंग में आपको हमेशा क्या फाइंड आउट करना है, बी, और फिर इसके बाद रिलेशन में आर की वैल्यू को फाइंड करना है। ओके, इसके बाद आप क्या करेंगे, केस बनाएँगे, केस फर्स्ट। तो कितने केस बनेंगे यहाँ पे, तीन, क्योंकि आर की वैल्यू थ्री आए हैं। तो सबसे पहले केस फर्स्ट में बी की वैल्यू थ्री और आर की वैल्यू जीरो लेंगे पहला केस में, और फिर यूज करेंगे यूजिंग, यहाँ पे लिखना है, इसीलिए यहाँ पे नाम दिया गया है बोर्ड में, यूज Euclid division lemma, यानी लेमा का यूज करना है। तो यूजिंग क्या, यूक्लिड, यहाँ पे लिखना है Euclid division lemma. बोर्ड में आप गलती नहीं कर सकते हैं, एवरी, ठीक है, लिखना है, एक एक चीजों को नोट करना है। पहले आपको मैथ्स में लिखना सिखाएँगे, इंग्लिश कैसे लिखें, डरे नहीं। कितने बच्चे बहुत जल्दी भाग जाते हैं, पैनिक हो जाते हैं, मुझे मजा नहीं आ रहा है, ये सब बोर्ड है, सभी लोग बोर्ड में टॉपर नहीं बनते हैं और सभी लोग बोर्ड में फेल होने के बाद भी आईआईटी निकालते हैं। तो दो वर्जन है, लिखने का वर्जन, बहुत कम लोग होते हैं जो बोर्ड टॉपर बनते हैं। तो बच्चों मेरी जो पढ़ाई होती है वो स्टैंडर्ड वर्जन बोर्ड टॉपर हम देते हैं, यानी हम आपको अपने क्लास से बताते हैं कि कितने एवरी स्टूडेंट हमारे बोर्ड टॉपर बने हैं। जब आप उनसे मिलेंगे या कहेंगे तो समझाएंगे सर ने कैसे छोटी-छोटी बातों पे ध्यान दिलाया और कैसे लिखना है। ये बोर्ड प्रैक्टिस है, क्योंकि बोर्ड का क्वेश्चन है, ओलंपियाड का नहीं है, अच्छे से सीखना है। ओके, तो कैसे करेंगे? तो आप देखो बच्चों, यूजिंग Euclid's division lemma क्या होता है formula, A equal to B Q plus R. अब a इक्वल टू बी की वैल्यू कितना पुट करना है, three, three Q plus R की वैल्यू जीरो। अब इसको करेंगे तो क्या है, a इक्वल टू थ्री क्यू। तो लेकिन हमारा अब क्वेश्चन में क्या बोला है, so that the cube of any positive integer, cube of any, हमने पॉजिटिव इंटीजर को क्या माना है बच्चों, ए, लेकिन वहां पे क्वेश्चन क्या बोला है, cube of any positive integer, cube of, यानी ये तो ए आया, लेकिन इसका क्यूबिंग, क्यूब का मतलब यहां क्यूबिंग कर रहा है, ठीक है बच्चों, मैथ में अच्छे से समझिए, क्यूब का मतलब यहां पे क्यूबिंग, यानी कोई भी कहेगा कि इंटीजर का क्यूब क्या होगा, तो ए का ए क्यूब और स्क्वायर का क्या होगा, ए स्क्वायर, यानी इसका फॉर्मेशन सीखना है। यानी यहां कह रहा है कोई भी पॉजिटिव इंटीजर का क्यूब जो होगा वो या तो नाइन एम के फॉर्म में होना चाहिए या नाइन एम प्लस वन के फॉर्म में होना चाहिए, ये नाइन एम प्लस एट के फॉर्मेशन में होना चाहिए, ठीक है, ये इसी फॉर्मेशन में होना चाहिए, दूसरे फॉर्मेशन में नहीं। तो इसी को केवल दिखाएंगे। तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले क्यूबिंग करेंगे, यानी बोथ साइड्स, यानी बोथ साइड्स क्यूबिंग देन, यानी हम लोग क्यूबिंग करने वाले हैं। तो ए का क्यूब करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए क्यूब, और थ्री क्यू का क्यूब करेंगे तो कितना हो जाएगा, ए का क्यूब ए क्यूब, और थ्री का क्यूब करेंगे तो ट्वेंटी सेवन क्यू का क्यूब। लेकिन किसके फॉर्मेशन में दिखाना है बच्चों, नाइन एम के फॉर्मेशन में। तो इसमें नाइन एम कॉमन लिख सकते हैं। तो कैसे लिखेंगे यहाँ पे, यानी पहले केस के अनुसार A cube equal to nine common ले लेंगे तो बचेगा थ्री क्यू का क्यू। अब इसको हम लोग इधर मान लेंगे सपोज, ठीक है, बगल में रफ में यूज कर सकते हैं कि suppose m equal to three Q for सम इंटीजर m, ठीक है, थ्री क्यू का क्यू। तो यहाँ पे अब हम रखेंगे a cube equal to nine m, यानी इसको हम लोग किनारे में, मैथ्स कहता है मेरे बारे में ज्यादा मत सोचो, तो यहाँ पे हम लोग क्या कर लेंगे, लिख लेंगे कि a cube equal to nine m. तो पहला फॉर्मेशन आ गया फर्स्ट केस से, ठीक है। तो सबको समझ में आ गया, वेरी गुड शशांक पांडे। तो आपको कैसे लिखना है, बोर्ड में रिप्रेजेंट करना है, ये जरूरी है, ये सब लेमा के क्वेश्चन पे। ओके, तो वेरी गुड, जल्दी से रिप्लाई करिए, कितने बच्चों को समझ में आ गया, से रिप्लाई में यस या नो, तब मैं केस सेकेंड करूँगा। सब लोग नोट कर लें इस क्वेश्चन को, दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेंगे। अगर आपका यूनिट टेस्ट होने वाला हो तो इस चैप्टर से ये क्वेश्चन और एक प्रूविंग irrational number का क्वेश्चन तुरंत आने वाला है, तो इसीलिए अच्छे से प्रैक्टिस करना है। ओके, वेरी गुड, ठीक है, very good all of guys. तो अब करने वाले हम लोग केस सेकेंड कि कैसे हम लोग करेंगे, ठीक है बच्चों, तो अच्छे से प्रैक्टिस करना है इसको। अब हम लोग करेंगे केस सेकेंड। केस सेकेंड में फिर वही क्या, b की वैल्यू थ्री, अब r की वैल्यू हम लोग वन लेंगे। किसका, b की वैल्यू थ्री और r की वैल्यू वन। क्या होता है फिर formula, a equal to b cube plus r. A को a रखा, b की वैल्यू पुट कर दिया थ्री क्यू और r की वैल्यू वन। लेकिन कह रहा है कि एवरी पॉजिटिव इंटीजर का क्यूब, तो इसको क्यूब कर दे, a का क्यूब और इसको थ्री क्यू प्लस वन का क्यूब, ठीक है, ऐसे करेंगे, a का क्यूब और थ्री क्यू प्लस वन का क्यूब, ठीक है, बस यही स्क्वायर का देता है या क्यूब का क्वेश्चन। तो अब ये फॉर्मूला बन जाएगा किसका, तो यहाँ पे नोट कर लेना है, कितने बच्चों को गड़बड़ हो जाता है, a प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, a cube plus b cube plus three a b bracket में a प्लस बी, इसी का यूज करना है, इसी फॉर्मूले का। यहाँ तो हो गया कोई भी पॉजिटिव इंटीजर a का क्यूब। कहाँ गलती करते हैं ऐसे क्वेश्चनों में, क्योंकि फाइव नंबर का ये क्वेश्चन है तो इंपॉर्टेंट है, अच्छे से बोर्ड में क्लियर कर लेना है। तो कैसे करेंगे ए क्यू, यहाँ थ्री क्यू का क्यू।
Twenty seven Q Q, फिर इसको ए मानेंगे और इसको बी मानेंगे, वन का क्यू वन, ठीक है, plus three A B nine Q, three into three Q nine Q into one, फिर ए प्लस बी यानी थ्री क्यू प्लस वन, अब मल्टीप्लाई कर देंगे, ए क्यू इक्वल टू, यहीं पे लिखने का ट्रिक सीखना है, ट्वेंटी सेवन क्यू प्लस, अब ये पहले लिखेंगे वन को बाद में, क्योंकि अगला फॉर्मेशन क्या बनाना है, नाइन एम प्लस वन, तो वन को हम लोग कहां लिखेंगे बाद में, पहले इसको कर लेंगे, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन क्यू स्क्वायर और प्लस यहां होगा नाइन क्यू और प्लस वन को हम लोग कहां लिखेंगे किनारे, प्लस वन को यहां पे लिख दिए। अब इसमें से हम लोग को कॉमन क्या लेना है, नाइन, तो A Q equal to nine common लेंगे तो कितना हो जाएगा, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, थ्री क्यू और प्लस नाइन थ्री जा twenty seven Q square plus nine one जा नाइन। अब कितने लोग कहेंगे सर क्यू भी कॉमन ले रहे थे तो क्यू क्यों नहीं लिए, क्योंकि क्यू यहां नहीं लेना है, क्योंकि यहां पे Q for some integer change करना है। तो अब इसको हम लोग क्या करेंगे, यहां किनारे रफ में लिखेंगे सपोज हम लोग, यानी ये जो वैल्यू है इसको हम लोग m मान रहे हैं, m इक्वल टू जितने भी ये सब चीजें हैं उनको आप रफली में इधर करेंगे, थ्री क्यू का Q, three Q square plus Q, तो यहां पे क्या हो जाएगा, जब हम इसको m मान लिए फॉर, यहां लिखेंगे some integer m, some integer m, तो कितना हो जाएगा A Q equal to nine M plus one, nine M plus one. तो पहले किसके वर्जन में आ गया नाइन एम, अब किसके वर्जन में आ गया नाइन एम प्लस वन। अब कौन सा केस बच गया है, केस थर्ड, जिसमें आएगा किसमें नाइन एम प्लस एट। तो कितने मार्क्स का क्वेश्चन है, फाइव मार्क्स का। तो बोर्ड में अच्छे से नहीं करेंगे तो फाइव मार्क्स नहीं गेन कर सकते हैं। ओके, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। तो अब सीखना है हम लोगों को केस थर्ड। केवल कहां पे बच्चे गलती करते हैं, यहीं पे फॉर्मूले पे ए प्लस बी का होल क्यूब, क्योंकि कह रहा है क्वेश्चन कि एवरी पॉजिटिव इंटीजर का क्यूब फॉर्म या तो नाइन एम के फॉर्म में आता है, या नाइन एम प्लस वन के फॉर्म में आता है, या नाइन एम प्लस एट के फॉर्मेशन में आता है। तो बिल्कुल घबराना नहीं है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा दिन आता है जहां पे हम लोग एक ही क्वेश्चन करेंगे लेकिन ज्यादा मार्क्स प्राप्त करके जाएंगे, यानी फाइव मार्क्स। ठीक है बच्चों, तो आप लोगों को फाइव मार्क्स के क्वेश्चन फोर आने वाले हैं इस बोर्ड में, तो फाइव फोर जाए, यानी आपके एक भी क्वेश्चन मिस हुए तो फाइव मार्क्स चले जाएंगे बोर्ड में, यानी ट्वेंटी मार्क्स। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, तो अच्छे से सीखना है। अब हम लोग सीखेंगे केस थर्ड, नोट कर लेना है बच्चों इसको, ठीक है। अब हम लोग सीखने वाले हैं केस थर्ड, ठीक है। क्या है केस थर्ड इसमें? तो b की वैल्यू कितना रखना है, थ्री, और r की वैल्यू रखना है कितना, टू। ठीक है, तो क्या हो गया, फॉर्मूला क्या होता है, a equal to B Q plus R. तो a इक्वल टू बी की वैल्यू कितनी पुट करेंगे, थ्री क्यू और प्लस आर की वैल्यू टू। ठीक है, तो क्या करना है, कर रहा है कि क्यूबिंग, यानी क्यूबिंग, तो क्यूब करना है बोथ साइड, तो a का क्यू और ये थ्री क्यू प्लस टू का क्यू, फॉर्मूला बन गया a प्लस बी का, जैसे मैंने बताया था ए क्यू और फिर a प्लस बी का होल क्यू, ए क्यू का क्यू यानी ट्वेंटी सेवन का क्यू, फिर बी क्यू टू का Q eight plus three A B, three two जा सिक्स क्यू, फिर a plus B three Q plus two, multiply कर देंगे तो क्या फाइनली आया, ट्वेंटी सेवन क्यू प्लस एट, फिर सिक्स थ्री जा एटीन क्यू और फिर सिक्स टू जा ट्वेल्व क्यू। समझ रहा है, इसको ध्यान में रखना है, नहीं समझेंगे तो फिर गड़बड़ होने वाला है। Three A B, three three जा नाइन टू एटीन, ठीक है, थ्री ए बी तो थ्री थ्री जा नाइन टू एटीन क्यू हो जाएगा, और एटीन में दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, eighteen into three Q, eighteen two जा थर्टी सिक्स क्यू। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या बच्चों, इसको यहाँ पे देखो किसके फॉर्मेशन में लाना है, नाइन एम प्लस एट, तो यानी लास्ट में किसको रखना है, एट को। तो सबसे पहले हम लोग इसको सजाएंगे सिस्टमैटिक ढंग से, यानी प्लस एट को किनारे लिखेंगे और यहाँ A Q equal to twenty seven Q, ठीक है, प्लस एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर क्यू स्क्वायर और प्लस थर्टी सिक्स क्यू। अब यहां से हम लोग कितने का कॉमन ले लेंगे, नाइन का, कितने का कॉमन ले लेंगे, नाइन का।
तो कितना फॉर्मेशन आ गया, A Q equal to nine common ले लेंगे तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर और नाइन फोर जा थर्टी सिक्स। यहाँ क्यू कॉमन नहीं लेना है, मैं बार बार बोलूंगा क्यू कभी कॉमन नहीं लीजिएगा। क्यू भी कॉमन है लेकिन बोर्ड में आप गलती कर देते हैं लालच में कि क्यू भी कॉमन हो रहा है, क्यू नहीं, क्योंकि अब यहाँ पे एट बचा है, एट को किनारे लिख दिए। इसको हम लोगों को मानना है सपोज ना, क्या अब इतने ही को हम लोग मानेंगे m, क्या मानेंगे m, m equal to three Q plus six Q square plus four Q, क्या for some integer Q, some integer Q ना, यानी किसके लिए हम कर रहे थे, m के लिए, तो m के लिए, तो फॉर क्या बन गया a Q equal to nine, अब यहाँ m माने हैं तो नाइन एम प्लस एट, यानी एवरी, इसे क्या मिला यूजिंग कि अब लास्ट में लिखेंगे एवरी पॉजिटिव इंटीजर का क्यू, ठीक है, एवरी पॉजिटिव इंटीजर का क्यू जो होता है किसके फॉर्मेशन में होता है, या तो नाइन एम या तो नाइन एम प्लस वन या तो नाइन एम प्लस एट, ठीक है, इसी के अकॉर्डिंग में होता है। तो हेंस क्या हो गया, प्रूफ्ड। तो यानी आप जब भी क्वेश्चन करें इस सब चीजों का तो किसका यूज होता है, तो इसी को कहते हैं एक्चुअल Euclid's division lemma. तो एल्गोरिथम से क्या होता है, वो एल्गोरिथम एक प्रोसीजर होता है जिससे एचसीएफ फाइंड करते थे, उससे एक क्वेश्चन होता है बोर्ड में, या फिर लेमा से यूज करके जो क्वेश्चन होते हैं कि कोई भी पॉजिटिव इंटीजर का स्क्वायर इसी के फॉर्म में होता है, कोई भी क्यूबिक इंटीजर का, अ, क्यूबिक इंटीजर का formation nine M nine M plus one के रूप में होता है। तो ये जरूरी है फॉर्मेशन। अब हम क्वेश्चन करेंगे थोड़ा ओलंपियाड वर्जन, थोड़ा टफेस्ट वर्जन कि अब क्वेश्चन कैसे चेंज देगा, ठीक है। अगर यहाँ नाइन का है, मान लो इसको फाइव का, हम आप, आपको आज होमवर्क देंगे, बताएंगे इसको दूसरे फॉर्मेशन में कि अगर फाइव क्यू के फॉर्म में लिखना होगा तो यानी अब वहां जो ट्रिक्स है फाइव, यानी बी की वैल्यू फाइव, यहाँ बी की वैल्यू नाइन लिखेंगे तो ज्यादा केसेस बढ़ जाएंगे। तो यानी सबसे छोटा, फा-, अगर मान लो फाइव का फैक्टर ट्वेंटी फाइव होता तो हम ट्वेंटी फाइव नहीं लेंगे, सबसे छोटा वाला फाइव का, किसमें, स्क्वायर में या क्यूबिंग में, क्योंकि वो फाइव कॉमन दे ही देगा। तो इन छोटी छोटी ट्रिक्स को समझना है कि कौन किसका फैक्टर है और कैसे होने वाला है, ठीक है। तो तेजस सिंह ने लिखा है कि उस, उसे नहीं लिख सकते हैं ज़्यादा क्योंकि रिमाइंडर जीरो वन ही होगा। हाँ बिल्कुल, रिमाइंडर के केस से ही हम बताएंगे कि कैसे होता है, ठीक है बच्चों। तो ये स्पेशल क्वेश्चन है, इसको बार-बार नोट करना है और प्रैक्टिस करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। अब इस तरह के क्वेश्चन देखो, इस तरह के क्वेश्चन।
बोर्ड में अलग वर्जन से करना है और फिर इसी तरह का क्वेश्चन ओलंपियाड में आएगा, बस क्वेश्चन वही रहेगा, अलग-अलग वर्जन में करना है। तो सबसे पहले हम आपको ओलंपियाड वर्जन में ट्रिक्स बता देंगे, ठीक है, कि कैसे हम लोग सोच सकते हैं। क्या बोला गया है, prove that the product of three consecutive positive integer, ठीक है, प्रूव दैट, ठीक है, three consecutive integer is divisible by six. देखो क्वेश्चन में कोई दम नहीं है, सब लोग जानते हैं ये क्वेश्चन है बहुत इजी है, लेकिन प्रूफ कैसे करें ये बहुत कम लोग जानते हैं। तो this part of very very important question, okay. तो कैसे हम लोगों को करना है, ठीक है, अच्छे से समझना है, ठीक है। सॉरी, कैसे हम लोगों को करना है, कोई भी करे क्वेश्चन सबको समझ में आ जाएगा तुरंत, वेरी इजी। कंसेक्यूटिव का मतलब क्या होता है, लगातार, यानी जैसे मान लो कोई वन बोला तो वन टू थ्री ऐसे, या थ्री फोर फाइव, तो थ्री कंसेक्यूटिव इंटीजर का कर रहा है प्रोडक्ट, कौन सा, तो पॉजिटिव, यानी पॉजिटिव कहां से आता है, जीरो के बाद से ही। तो ये बात हमेशा ध्यान देना है कि ये जो लेमा था वो पॉजिटिव इंटीजर पे, निगेटिव नहीं, तो जीरो के बाद से ही, वन से, ठीक है। तो यहां पे कह रहा है कोई भी थ्री पॉजिटिव इंटीजर का प्रोडक्ट, तो जैसे मैंने कंसेक्यूटिव वन लिया तो one into two into three को डिविडेबल बाई सिक्स, तो बिल्कुल कट रहा है भाई, सिक्स बाई सिक्स कट के कितना आ गया वन, यानी यही वन टाइम में, यानी डिविजिबल है, वेरी गुड, ठीक है। फिर इसको दूसरा ऑलरेडी टू लिया, टू थ्री फोर, ये भी सिक्स से डिविजिबल है, सिक्स से सिक्स कैंसिल हो गया, यानी कोई भी हम लोग कंसेक्यूटिव इंटीजर लेंगे वो डिविजिबल सिक्स से तो होगा ही, क्या प्रोडक्ट, यानी थ्री कंसेक्यूटिव का प्रोडक्ट। तो ये ऑलरेडी जानते हैं, लेकिन करे कैसे, ठीक है, इसी को अच्छे से समझना है, ठीक है, नहीं तो नहीं समझे तो बोर्ड में गलत हो जाएगा, क्योंकि इस तरह डायरेक्टली हम लोग लिख सकते हैं कि नहीं, ये केवल वहां के एग्जामिनेशन पे डिपेंड करता है। नहीं तो यही कर लेंगे, मान लेंगे let a three consecutive number one two three product one into two into three, लेकिन वो मानता नहीं है। वो किसको मानता है, किताबी फॉलोअर, यानी किताबी क्यों कहेगा कि किताब में कहाँ लिखा है, तो निरलवा का ट्रिक्स है, यानी ये NIRALA SIR ने बताया तो उन्हीं से जाके नंबर ले लो, हमसे नहीं, हमारा किताब वाला चाहिए, नहीं तो मैं तुमको काट डालूंगा, नंबर खा जाऊंगा, ठीक है। तो इससे घबराना बिल्कुल नहीं है, वो ट्रिक्स भी सिखा रहे हैं और ये डायरेक्टली ट्रिक्स है, यानी कोई भी इस तरह के क्वेश्चन को हम डायरेक्टली लेट करके कर सकते हैं, according to not a book ना, क्लियर्ड होना चाहिए, थ्योरी कंसेप्ट होना चाहिए। तो ऑल ऑफ गाइस सबको समझ में आ गया ऑब्जेक्टिव ट्रिक्स कि हम लोग कैसे ऑलरेडी जानते हैं कि कोई भी कंसिक्यूटिव इंटीजर का प्रोडक्ट सिक्स से ही डिविजिबल होगा। तो केवल क्वेश्चन यही रहेंगे, यही क्वेश्चन फिर बदल जाएगा अनदर फॉर्म में, लेकिन ट्रिक सीखना है आपको कैसे करना है, ठीक है। तो जल्दी से हमको रिप्लाई करिए, कितने बच्चों को समझ में आया ये क्वेश्चन, से रिप्लाई मी, से यस या no. Okay, very good sir, very good Khushboo, very good Satyaprakash, जल्दी से मुझे रिप्लाई करनी है फास्ट, क्योंकि कितने लोगों को समझ में आया। वेरी गुड। तो कैसे करना है अच्छे से समझना है बोर्ड वर्जन में, किससे डिविजिबल है, सिक्स से, ठीक है, किससे डिविजिबल है, सिक्स से। तो हम लोग क्या पढ़े थे, सबसे छोटा वो याद करेंगे, यानी कोई भी पॉजिटिव इंटीजर क्या पता थे सबसे छोटा, कि कोई भी लेट, कोई भी पॉजिटिव इंटीजर जो होता है किसके फॉर्म में होता है, two Q, two Q plus one, two Q plus three, यही से स्टार्ट किए थे, फिर वहां से अलग अलग किए थे, क्या इवन इंटीजर ऑड इंटीजर। तो खिलवाड़ खेलते हैं, गेम खेलते हैं, इसका नाम क्या है, क्या, खिलवाड़, प्लेइंग गेम, ठीक है बच्चों, डरना नहीं है। आ जाते हैं किस वर्जन से, बोर्ड वर्जन से, कि डरना नहीं है आपको, क्या है, बस पढ़ाया नहीं गया उस तरह से, उल्लू नहीं बनाया गया है, यानी इजी ट्रिक्स नहीं बताया गया, इसीलिए आपको डर लग रहा था। याद करिए मैंने क्या जीरो लेवल से बताया था कि कोई भी पॉजिटिव इंटीजर हम लोग two Q, two Q plus one, T Q plus three, T Q plus five के वर्जन में हम लोग स्टार्ट करेंगे, वो आर और लेस देन के जब तक नहीं होगा। तो जब टू का फॉर्मेशन था तो टू क्यू और टू क्यू प्लस वन, क्योंकि लेस देन टू ही होगा, ठीक है। तो एवरी पॉजिटिव इंटीजर, यहां इवन और ऑड की बात नहीं हो रही है, केवल पॉजिटिव इंटीजर की बात हो रही है। तो every positive integer two Q, two Q plus one के रूप में लिखते थे, लिखते थे। उसके बाद फिर हम लोग अलग-अलग किए, क्या कि एवरी ऑड इंटीजर जो हो गया टू क्यू प्लस वन हुआ, और एवरी इवन इंटीजर जो हुआ वो टू क्यू हुआ। तो जब इवन और ऑड मानेगा तब हम उसमें इवन ऑड लेंगे, और जब इसमें केवल पॉजिटिव मानेगा तो सारा ले लेंगे। यही ट्रिक सीखना है। लेकिन यहां डिविजिबल किससे है, तो डिविजिबल है सिक्स से, तो हम लोग मानेंगे सिक्स क्यू से, ठीक है। तो कैसे मानेंगे, देखो यहां से, या उससे भी मान सकते हैं, टू क्यू से भी मान के देखेंगे, अगर सिक्स से डिविजिबल हो जाएगा तो वो भी वैल्यू ले लेंगे। तो अच्छे से समझना है, लेकिन सिक्स क्यू से तुरंत हो जाएगा। तो मान लिए क्या यहाँ पे कर रहा है कि थ्री कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर में हम जैसे ही मान लेंगे कि चलो ये सिक्स से कटना है, तो six Q, six Q plus one, let मानना ही है यहाँ पे, let three consecutive integer six Q, six Q plus one और सिक्स क्यू प्लस थ्री, कोई भी कोई भी वैल्यू ले लेंगे। तो जब हम उसको करेंगे तो अब मान लो सिक्स क्यू प्लस थ्री ले लिए, तो कह रहा है तीनों का प्रोडक्ट किससे डिविजिबल होना चाहिए, सिक्स से। तो देखो सिक्स से सिक्स क्या हो गया, कैंसल। तो यही गेम खेलना है, ठीक है। Every positive integer it is in the form of सबसे smallest two Q, two Q plus one, two Q plus three. तो यहाँ सिक्स से डिविजिबल है तो डायरेक्टली हम सिक्स क्यू से मानेंगे। तो अब यही केस हो गया, केस फर्स्ट। अब इसी तरह दूसरा वैल्यू को करेंगे जैसे हम लोग कर लिए, तो उसमें कितने लोग इस तरह से करते हैं, N, N plus one, N plus two, ये, और एन जो है यहाँ पे कोई पॉजिटिव इंटीजर है जब बुक वर्जन करोगे, और यही एन की वैल्यू हम लोग मान लेंगे, जैसे हम लोग टू क्यू के फॉर्मेशन में है टू क्यू के भी फॉर्मेशन में कर लेंगे, सिक्स क्यू के फॉर्मेशन में है तो सिक्स क्यू के कर लेंगे। सर वो कंसेक्यूटिव नहीं होगा, होगा आपको क्यू के रूप में नजर आ रहा है, मैं एन के रूप में बता रहा हूं, किसके रूप में, एन के रूप में बता रहा हूं। कंसेक्यूटिव यहां क्यू की वैल्यू नहीं दिया है कि आप क्यू की वैल्यू को देख रहे हो, ठीक है, यही ट्रिक्स करना होगा, not six Q plus two, okay. अभी समझना है, हम वैल्यू जब बताएंगे उसके वर्जन से, हम आपको बता रहे हैं पॉजिटिव इंटीजर से, सॉरी अच्छे से समझना है, हम किसका बता रहे हैं, पॉजिटिव इंटीजर का फॉर्मेशन, कि कैसे हम पॉजिटिव इंटीजर का फॉर्मेशन रखेंगे, ठीक है। तब हम यहां n से वैल्यू को करेंगे, this is your consecutive integer, ये है, ये नहीं, ये हम बता रहे थे। पहले अच्छे से समझिए टीचर की बात, ठीक है, पहले नहीं, पहले समझना है कि टीचर क्या बोल रहा है, किसके लिए बता रहा है, कि कैसे समझना है, ठीक है। तो पॉजिटिव इंटीजर आप इसको मानेंगे three consecutive integer n, n plus one, n plus two. अब एन की वैल्यू कोई एक ही मान सकते हैं ना पॉजिटिव इंटीजर में, या सिक्स क्यू या सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस टू। अच्छे से समझिए पहले क्वेश्चन को कैसे लिखना है, ओके। रिप्लाई मी सॉरी ना, आपको समझ में आया मेरी बात कैसे करेंगे? तो चलिए बोर्ड वर्जन में कैसे करना है इसको लिखते वक्त कि लेट, ठीक है, एग्जाम में कैसे लिखना है इसका solution, let n be any positive integer, और क्या हो गया consecutive n, n plus one, n plus two. अब क्या आप बोल रहे हैं, प्रूफ करना है इसको, क्या प्रूफ करना है कि एवरी पॉजिटिव इंटीजर का प्रोडक्ट, कंसेक्यूटिव इंटीजर का प्रोडक्ट। तो जैसे ही मैंने मान लिया एन, ठीक है बच्चों, तो कैसे पहले दिखाएंगे n into n plus one.
n plus one और n plus two divisible by six product, ये कंसेक्यूटिव इंटीजर है, ठीक है। अब, अब क्या है, कोई भी अब n की वैल्यू सबसे पहले स्टार्ट करेंगे कहां से, सिक्स क्यू से, तो n equal to six q case one, ठीक है। अब यही से समझना है, केस वन यानी सिक्स क्यू से स्टार्ट करना है, तो n की वैल्यू सिक्स क्यू रखे तो क्या हो गया, six q into six q plus one into six q plus two का प्रोडक्ट डिवाइड बाय सिक्स, सिक्स से सिक्स डिविजिबल हो गया, सही। अब केस सेकेंड, इसी में केवल कितने केस दिखाने हैं, बस दो तीन, ज्यादा दिखाने की कोई जरूरत नहीं है। ये केवल हम ऑलरेडी जानते हैं कि कोई भी जो होता है कंसेक्यूटिव इंटीजर का प्रोडक्ट एकदम नेचुरल है, सिक्स से डिविजिबल होगा। आप कोई भी कंसेक्यूटिव इंटीजर ले लिए, जैसे मैंने आपको ओलंपियाड वर्जन में सिखाया, लेकिन बोर्ड वर्जन में लिखते वक्त आपको ये फॉलोइंग जो पहले जीरो लेवल से बताया, अब आपको समझ में आया पहला क्वेश्चन क्यों जरूरी था। यानी आपको यही सब क्वेश्चनों के लिए वो मानना जरूरी था कि every, uh, positive integer it is the form of two q, two q plus one, two q plus three. अब वहां से अलग-अलग हम लोग निकाले थे, ऑड अलग होता है, इवन अलग होता है। तो ये सब प्रोसेस को सीखना है सिस्टमैटिक ढंग से, क्योंकि अब जीरो लेवल के क्वेश्चन नहीं मिलेंगे, अब टफेस्ट लेवल के मिलेंगे। तो यही मैं बार-बार बोलता हूं, मेरे क्लास की खासियत क्या है, सिस्टमैटिक ढंग से पढ़ना। अगर सिस्टमैटिक ढंग से नहीं पढ़ेंगे तो क्वेश्चन बिल्कुल समझ में नहीं आएंगे, क्योंकि पहले जीरो लेवल के क्वेश्चन, फिर धीरे-धीरे उसी के अकॉर्डिंग चलते रहता है। जैसे मैं अपने क्लास में बताता हूं कि जैसे आपके दो प्रकार के एवरीथिंग्स होते हैं, उसी तरह अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन भी वैसे ही करना है। ओके, तो ऑल ऑफ गाइस जल्दी से रिप्लाई करिए, कितने लोगों को ये थ्योरी समझ में आ गया कि हम लोग इस क्वेश्चन को लिखने की प्रैक्टिस बोर्ड में कैसे करेंगे, ठीक है। और फिर यहाँ पे हम लोग फिर आगे करेंगे अब सेकेंड वैल्यू। अब केस सेकेंड में लेने जा रहे हैं, क्या केस सेकेंड में लेने जा रहे हैं, n की वैल्यू सिक्स क्यू प्लस वन। अब देखते हैं क्या होता है, ठीक है। तो देखिए जैस, जैसे मैंने लिया तो क्या है, n into n plus one into n plus two, ऐसे जो वैल्यू है, तो n की वैल्यू सिक्स क्यू प्लस वन रख दिया, यहाँ पे रखेंगे सिक्स क्यू प्लस वन, तो ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा six q plus one one two, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे तो हो जाएगा six q plus one plus two three, बाई सिक्स, समझ में आ रहा है? लेकिन जब हम यहाँ कॉमन ले लेंगे तो यही चीजों को समझना है। तो अब हम जो समझा रहे थे बच्चों कि गड़बड़ क्या होगा कि कोई भी प्रोडक्ट को हम अच्छे से नहीं समझेंगे कि एवरी पॉजिटिव इंटीजर को किसके फॉर्म में लिखना है, तो इसीलिए गड़बड़ हो रहा था। वहां पे क्या six Q, six Q plus two, six Q plus three, एक एक वर्ड छोड़ के आ रहा था, six Q plus three, six Q plus four, six Q plus five. तो इसी में समझना है कंसेक्यूटिव इंटीजर का कि कौन सा कंसेक्यूटिव इंटीजर से होंगे। तो जब ही हम यहाँ थ्री का कॉमन लेंगे तो टू क्यू प्लस वन होगा, तो यहाँ थ्री टू जा सिक्स, टू बच गया। अब टू का किससे कैंसिल है, इससे, तो टू का कैंसिल लेंगे तो टू कॉमन हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री क्यू प्लस वन। तो ये भी सिक्स से डिविजिबल हुआ कि नहीं हुआ, तो ये भी सिक्स से डिविजिबल हुआ। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, तो फिर से सीख लें कि ये सिक्स से डिविजिबल कैसे होगा, यानी केस को अच्छे से समझना है, ठीक है। अभी घबराना नहीं है कि हमको आज एक ही क्वेश्चन पढ़ाया गया, आज दो ही क्वेश्चन, ये इंपॉर्टेंट है। टीचर को नहीं आता है समझाने, तो तुम, तुम लोग तो स्टूडेंट हो, कैसे करोगे, क्योंकि वो किताबी कीड़ा फॉलोअर, यहाँ खेला गया है गेम, ट्रिक सीखना है। तो घबराना नहीं है बच्चों इन सब क्वेश्चनों में। इसी का नाम है toughest part of Euclid division lemma. बहुत कम लोग इसको पढ़ाते हैं, ठीक है। तो अच्छे से करना है भाई, नहीं करेंगे तो फिर रॉन्गेबल हो जाएगा, सीख नहीं पाएंगे, एक्चुअल चीज नहीं सीख पाएंगे कि कैसे बोर्ड में लिखना है, ठीक है। ओलंपियाड वाला वेरी इजी है, कुछ नहीं सोचना है, उसमें लेना है वैल्यू को। तो दो प्रकार से गेम खेल सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए मैंने पहले इजी वाला बताया, अब ये टफेस्ट पार्ट है, इसको अच्छे से सीखना है, नोट करना है कि कितने केस बन सकते हैं और केस किससे डिविजिबल होने हैं, सिक्स से। तो इसीलिए यहां हमने एन बी पॉजिटिव इंटीजर माना है और उसी से करवा रहे हैं, ओके। तो जल्दी से रिप्लाई करिए, कितने बच्चों को समझ में आ गया? हर्षित, ठीक है, विवेक, ठीक है, सुशील, ऑल ऑफ गाइस, आज जल्दी से करना है। देखो केस सेकंड को फिर से समझते हैं, घबराना नहीं है, एक ही क्वेश्चन पढ़ेंगे लेकिन अच्छे से पढ़ेंगे, ये भी एक पढ़ने की कला है, ओके, वेरी गुड। बिल्कुल खुशबू सिंह अलग फिर से रिपीट करते हैं, स्पेशल फॉर यू। देखो कैसे करेंगे, देखो अब हम लोग क्या लिए हैं, केस सेकेंड लिए हैं, केस सेकेंड में सिक्स क्यू से दिखा दिए हैं, इतना तो समझ रहे हैं। हम लोग क्या जानते हैं, every positive integer it is in the form of सबसे smallest two Q, two Q plus one, two Q plus three, two Q plus four, two Q plus five, लेकिन वहां टू था, इसीलिए हम लोग टू क्यू और टू क्यू प्लस वन तक गए थे, ओके। लेकिन यहां किससे डिविजिबल हो जा रहा है? सिक्स से। तो सिक्स से डिविजिबल हो जा रहा है तो रिमाइंडर कहां तक जाएगा? क्योंकि b की वैल्यू लेस देन r होती है, तो b की वैल्यू सिक्स से लेस देन यानी zero one two three four five तक जाएगा। यानी हम जो पॉजिटिव इंटीजर ले सकते हैं, ऐसे समझना है, पॉजिटिव इंटीजर ले सकते हैं। यहां जो है देखो सिक्स से डिविजिबल है, तो जिससे डिविजिबल होता है वही डिविजर होता है। मैंने बताया था लेमा में, यही समझना है। जो डिविजिबल कर देता है, डिविजिबल मतलब क्या होता है? रिमाइंडर इज जीरो। इसका मतलब समझो, जो नाइन्थ क्लास में बताए थे, बहुत कम लोग पढ़ाते हैं बच्चों ऐसा, बहुत बच्चे डर जाते हैं ये लेमा उमा से, क्योंकि उनको समझ में ही नहीं आता है। मैथ्स क्या कहता है? खेलिए, नौटंकी करिए, मजा आएगा, ठीक है। ज्यादा समझने की कोशिश मत करिए। ये गेम किसका है, क्यों लिया गया है? देखो यहां से है, ये गेम जो है इंग्लिश वर्जन से है, डिविजिबल। और डिविजिबल का मतलब क्या होता है? रिमाइंडर जीरो। और फिर मैंने पढ़ाया था कि जहां रिमाइंडर जीरो आता है वहीं डिवीजर होता है, और डिवीजर जो होता है वहीं बी होता है। सो यहां बी की वैल्यू सिक्स क्यों हुआ? तो वहां से हुआ बी की वैल्यू सिक्स। डिवीजर, डिवीजर को ही बी बोलते हैं। और फिर मैंने कहानी बताया था रिमाइंडर और बी की कहानी, यानी जो होता है रिमाइंडर की वैल्यू, आर की वैल्यू हमेशा जो होता है वो लेस देन बी होता है बच्चों। क्या होता है? लेस देन बी होता है। यानी आर की वैल्यू कहां तक जाएगी? लेस देन सिक्स, यानी क्या हो सकती है? तो zero one two three four five. यानी जो हमारा पॉजिटिव इंटीजर है तो वो क्या हो सकता है? फॉर्मूला फिर वही a equal to B Q plus R, तो सिक्स क्यू हो सकता है, सिक्स क्यू प्लस वन हो सकता है, सिक्स क्यू प्लस थ्री हो सकता है, सिक्स क्यू प्लस फोर हो सकता है, six Q plus five, six Q plus six नहीं हो सकता है। तो यही पॉजिटिव इंटीजर था। तो ये पॉजिटिव इंटीजर हम डायरेक्टली नहीं मान सकते थे। तो जो सौर्य जी ने कहा कि सर आप कंसेक्यूटिव इंटीजर सिक्स क्यू सिक्स क्यू, वो नहीं भाई, वो तो इंटीजर है, कंसेक्यूटिव नहीं है। वो एक एक एन की वैल्यू ईच है, अलग अलग है। कंसेक्यूटिव तो यहां पे है जो हमने एन को पॉजिटिव माना, एन, एन प्लस वन और n plus two are consecutive integer. समझ में आया बच्चों? अब हमको रिप्लाई करिए से यस या नो। तो अच्छे से समझना, सिस्टमैटिक ढंग से समझना, आगे नहीं बढ़ना, कोरम नहीं पूरा करना है, अच्छे से पढ़ना है, ठीक है बच्चों। तो जल्दी करिए, रिप्लाई में से यस या नो। कितने लोगों को समझ में आया कि कैसे हम लोगों को करना है, ठीक है। तो यहां से हम लोगों ने समझा एक एक पार्ट को। अब एक एक केस बना रहे हैं, इसमें कितने केस बन सकते हैं, फाइव। जैसे हम वहां केस बना रहे थे, यहां पे भी केस बनाएंगे। तो केस वन में हमने n की वैल्यू कितना रखा, सिक्स क्यू, क्योंकि सिक्स क्यू था। तो सबको समझ में आ गया कि इन तीनों का प्रोडक्ट किससे डिविजिबल दिखाना है, सिक्स से। तो यहां सिक्स से सिक्स डायरेक्टली कट गया। अब केस सेकेंड में समझना है बच्चों, ठीक है। तो केस सेकेंड में अब हमारा जो है n की वैल्यू सब लोग बताएंगे, n की वैल्यू कितना लेना है, n की वैल्यू सिक्स क्यू प्लस वन लेना है, क्योंकि दूसरा case six q plus one है। लेकिन क्या दिखाना है कि प्रोडक्ट ऑफ थ्री कंसेक्यूटिव नंबर। तो हमने किसको कंसेक्यूटिव माना है, तो हमने माना है n को, फिर माना है n प्लस वन को, फिर माना है n प्लस टू को। किससे डिविजिबल दिखाना है, सिक्स से। अब n की वैल्यू हम पुट करेंगे, तो n की वैल्यू अब क्या पुट करेंगे, यहां सिक्स क्यू था तो सिक्स क्यू पुट किए थे, यहां n की वैल्यू सिक्स क्यू प्लस वन है तो सिक्स क्यू प्लस वन पुट करेंगे। तो अब यहां देखो n प्लस वन है तो सिक्स क्यू जब यहां वन पुट करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखो सिक्स क्यू प्लस वन और प्लस वन ऐसे। फिर, फिर कैसे करना है आगे वाले में देखो n की वैल्यू कितना पुट करना है, सिक्स क्यू प्लस वन, और फिर ऑलरेडी यहां टू था, और डिविजिबल बाई किसे करना है, सिक्स से। अब देखो कितने लोग कहेंगे अब नहीं कटा, कॉमन निकालना है। देखो इसमें से कितना कॉमन निकल सकता है, ये तो कट नहीं सकता है तो इसको छोड़ देंगे, हमको केवल सिक्स से मतलब है। तो देखो इसमें से टू कॉमन निकलेगा और इसमें से कितना कॉमन निकलेगा, थ्री कॉमन निकलेगा, और नीचे कितना है सिक्स। अब बाकी सब ये रहेंगे सिक्स क्यू प्लस वन, तो उससे क्या फर्क पड़ने वाला है, यहाँ किससे डिविजिबल हो गया, सिक्स से, ठीक है। ये समझना है बच्चा, दिस इज इट, ये है असली क्वेश्चन। और कितने, बस कितने केस तक हम दिखा देंगे, फाइव केस तक, थ्री। बोर्ड में अगर पांच नंबर का है तो पांचों केस दिखा के दैट्स इट लिखेंगे कि एवरी कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर का प्रोडक्ट सिक्स से डिविजिबल होता है, ठीक है बच्चों। तो अच्छे से समझना है, अच्छे सिस्टमैटिक ढंग से पढ़ना है, भागना नहीं है। कितने लोगों का पहला चैप्टर खत्म हो गया होगा, लेकिन जब बोर्ड के क्वेश्चन होंगे, जब ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो फिर नहीं लगेंगे, तो यही दिक्कत होता है। मैं क्या बोल रहा हूं कि कोई भी चैप्टर को इतने शिद्दत से, इतने अच्छे ढंग से पढ़िए कि दुनिया के कोई भी एग्जाम हो वो क्वेश्चन लड़ने चाहिए, तभी हमारा संकल्प पूरा होगा, नहीं तो फिर वही मझधार में रह जाएँगे, यानी बूंद बूंद से घड़ा भरता है। ठीक है, तो क्लास को अच्छे ढंग से समझिए, नहीं तो मजा नहीं आएगा। चैप्टर खत्म मत करिए कि मेरा पाँच चैप्टर खत्म हो गया, तो पाँच चैप्टर खत्म हो गया, कुछ नहीं आ रहा है, क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं। ठीक है, तो ये सीखना है। ठीक है, घबराना बिल्कुल नहीं होना है, पैनिक नहीं होना है, अच्छे ढंग से कोर्स खत्म होते हैं यहाँ पे, मैं बताता हूं जैसे आपको। ठीक है, तो अब इसी तरह केस थर्ड रखोगे, वहाँ भी कॉमन होंगे, सिक्स से खत्म हो जाएँगे। तो अब Khushboo Singh, all of guys are reply me, समझ में आ गया बच्चों? से यस या नो, जल्दी बताइए, मुझे रिप्लाई करिए। अब सबको आ गया। अब इसी क्वेश्चन को आज का लास्ट क्वेश्चन है और अच्छे से करना है। Euclid's division lemma तीन दिन में खत्म होता है क्योंकि अच्छे से समझना है। ओके, वेरी गुड आर्यन, जल्दी से खुशबू, वेरी गुड सत्य प्रकाश। देखो इसी क्वेश्चन को अब इस तरह से बदल दिया, क्वेश्चन वही रहा लेकिन वर्जन चेंज हो गया। भगवान एक ही है, नाम अलग अलग है। देखो उसी क्वेश्चन को यहाँ पे कहा था कि three consecutive pure English version, अब यहाँ mathematics version. Very very important question, क्या बदल दिया, क्या देखो कर है, for any positive integer n prove that n cube minus n is divisible by six. अब इसी क्वेश्चन को हम आपको ऑब्जेक्टिव में भी देंगे और वहाँ बहुत कम बच्चे करेंगे। ऑब्जेक्टिव ट्रिक्स एनटीएसई में क्या पूछेगा, n cube minus n where n is positive integer divisible by one three six two. बहुत बच्चे गलती करेंगे, तो सही ऑप्शन कौन सा है, सिक्स। ये है एनटीएसई क्वेश्चन, लेकिन बहुत लोगों को समझ में नहीं आएगा ये कैसे हुआ। तो कोई भी पॉजिटिव इंटीजर रखो, इसी के अकॉर्डिंग में ध्यान में रखना है। यहाँ एन बोला है पॉजिटिव इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर कहाँ से स्टार्ट होता है, वन से। तो चलो वन रखें यहाँ पे, वन का cube minus one zero, zero चारों से कटेगा, बिल्कुल सही है। अब टू रखते हैं एन की वैल्यू, क्योंकि पॉजिटिव इंटीजर कहाँ से शुरू होता है, वन से। ऑब्जेक्टिव लगाने का ट्रिक्स क्या है इसका, बहुत सिंपल है, वहाँ बताया रहेगा वैल्यू को। तो अब यहाँ एन की वैल्यू टू रखते हैं, टू का cube eight, eight minus two six, six by six, तो सिक्स वन से भी कटता है, थ्री से भी कटता है, टू से भी कटता है, कटता है ना। तो चारों ऑप्शन अभी भी सही है, रॉन्गेबल। अब थ्री से स्टार्ट करते हैं, एन की वैल्यू थ्री, थ्री का क्यू ट्वेंटी सेवन और minus three twenty four, twenty four one से भी कटता है, थ्री से भी कटता है, टू से, सिक्स से भी कटता है। तो ऐसे केस आएँगे जिसमें आपको लगेगा कि सारा सही हो रहा है, लास्ट के कभी तीन चार पहले वर्ड में पता चलता है कि इन तीनों से नहीं कटेगा, एक से। लेकिन सिक्स का ये तीनों प्रोडक्ट हैं, तो जो सिक्स से कटेंगे, वन से भी कटेगा, टू से भी कटेगा, थ्री से भी कटेगा, सिक्स से। तो लास्ट ऑप्शन यहाँ पे बदल के नन ऑफ दीज भी दिया रहेगा, नन ऑफ दीज, तो so answer none of these भी होता है। ठीक है बच्चों, तो क्वेश्चन को अच्छे से समझना है, नहीं तो फिर गलत हो जाएगा लिखते वक्त, ठीक है, नहीं तो फिर बहुत ईजी है। तो अच्छे से समझना है कि कैसे हम लोग सीखेंगे, ऑब्जेक्टिव ट्रिक्स कैसे सीखेंगे और सब्जेक्टिव। देखो अब वही क्वेश्चन था लेकिन कैसे बदल दिया, वो प्योर इंग्लिश वर्जन, जैसे मैंने बताया ना कि कोई भी मैथ्स टू टू वर्जन में होते हैं, एक प्योर इंग्लिश वर्जन और एक प्योर मैथमेटिक्स वर्जन। तो बच्चे डर जाते हैं, क्वेश्चन पढ़े रहते हैं लेकिन उनको नहीं मालूम होता है, वो बोर्ड करता है क्योंकि किताब वाले में वो दिया रहता है, बोर्ड में चेंज करके आ जाता है। तो बच्चे कहेंगे आ ये एनसीईआरटी में नहीं था, हमने नहीं पढ़ा है, अब मेरा क्या होगा कालिया। तो अच्छे से समझना है, ये मेरी क्लास है, एक एक चीजें नोट करके अच्छे से समझना है। वर्जन चाहे दस वर्जन हो, मैं टेन वर्जन में आपको मैथ्स पढ़ाऊंगा, अच्छे से सिखाने आया हूं, घबराना बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो क्या क्वेश्चन बदला है देखो, अच्छे से समझ लेंगे। कह रहा है prove that n Q minus n, देखो वही चीजें था बदल गया, एन क्यू माइनस एन, और एन क्या है, पॉजिटिव इंटीजर है, यहां मानने की कोई जरूरत नहीं है एन पॉजिटिव, तो इसको कैसे लिख सकते हैं, एन कॉमन, एन जैसे ही कॉमन लिए तो ये हो गया एन स्क्वायर माइनस वन, और फिर एन, और इसको किसके फॉर्मूले पे हम लिख सकते हैं, A square minus B square, क्या होता है, A plus B A minus B, यानी हम लिख सकते हैं इसको n plus one n minus one, यानी आ गया यही वैल्यू था n n plus one n. अब क्या बोला है, n is a any positive integer, लेकिन हम बुक वर्जन में क्या पढ़ाए थे, सिक्स से है ना, सिक्स से डिविजिबल है, तो मान लेंगे लेट यही एन को किसके वर्जन में, सिक्स क्यू के वर्जन में, यानी let six Q, six Q plus one, six Q plus two, six Q plus three, six Q plus four, five तक ही जाएगा, ज्यादा नहीं जाना है, ठीक है। एनी पॉजिटिव इंटीजर, यानी एन की वैल्यू अपने से ये ले लेना है, ये होता है, वो बता दिया था क्वेश्चन नंबर वन में, आपको डरना नहीं है। आप कितने फिर कि कैसे पढ़े, तो इसीलिए तो जीरो लेवल से पढ़े थे, वो बता चुका है, आपको लेना है कि कोई भी पॉजिटिव इंटीजर जो होता है सबसे smallest form two Q, two Q plus one, क्योंकि वहां टू से लेस देन था, फिर three Q, three Q plus one, three Q plus two, फिर four Q, four Q plus one, फिर फाइव क्यू, अब जिससे है सिक्स क्यू, ये गेम है, खेलना है, मजा है। ओके, तो all of guys reply me, say yes या नो। समझ में आया? क्वेश्चन वही था वर्जन चेंज हुआ है, यानी ये मैथमेटिक्स वर्जन में है। ओके, तो अब इसी को हम लोगों को 6 से डिविजिबल करना है, तो कैसे करेंगे? अब एक केस 1 बनाएंगे यहां पे, ठीक है। तो केस 1, तो केस 1 में n की वैल्यू क्या रखेंगे? n की वैल्यू रखेंगे सिक्स क्यू। तो क्या दिखाना है बच्चों, क्या दिखाना है? N Q minus n divisible by 6। तो पुट करेंगे n की वैल्यू, तो n की वैल्यू सिक्स क्यू का q minus six Q upon six, तो सिक्स क्यू कॉमन हो जाएगा, six Q square minus one by six, six six six, ये डिविजिबल हो गया पहला केस, ठीक है। उसी तरह अब n की वैल्यू सिक्स क्यू प्लस वन रखेंगे, अब इसमें रख के सॉल्यूशन करेंगे दो तीन टाइम्स, तो क्या हो जाएगा? हेंस प्रूव्ड, यानी every positive integer n Q minus n divisible by 6। तो आज के लिए ही इतना ही, और जो मैं होमवर्क दे रहा हूं उसको जरूर प्रैक्टिस करिएगा, पैनिक नहीं होना है, पेरेंट्स की बात मानना है और होमवर्क को बिल्कुल लगाते रहना है। जो थ्योरी व्हाट्सएप ग्रुप पे दे रहे हैं उसको नोट करना है, क्योंकि मैं आपको सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ाऊंगा, अलग, बिल्कुल अलग, सबसे अलग। ओके बच्चों, तो आज के लिए होमवर्क नोट कर लीजिए और उसको जरूर करना है, ठीक है बच्चों। तब मैं आपको सिखाऊंगा कल इंपॉर्टेंट थ्योरम। तो ये क्वेश्चन है आपके इंपॉर्टेंट 1 2 3 4, ठीक है बच्चों। थैंक यू बच्चों, आज के लिए इतना ही। ओके।